नमस्कार, स्वागत है। आप देख रहे हैं Doctor Saheb, मैं हूं विजय कृष्ण और आज हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर बी.के. चौधरी। Doctor Saheb Patna PMCH में एसोसिएट प्रोफेसर रेस्पिरेटरी मेडिसिन में हैं। इसके अलावा जनरल फिजिशियन और सांस संबंधित मामलों में एक्सपर्ट हैं। तो बहुत बहुत स्वागत है Doctor Saheb आपका हमारे चैनल।
धन्यवाद
Doctor Saheb, आज लोग जानना चाहेंगे जो डायबिटिक पेशेंट होते हैं उन्हें बहुत नींद आती है, उन्हें बहुत आलस रहता है, वो ठीक से काम नहीं कर पाते और जब जाते हैं तो थकान महसूस करते हैं।
जी।
तो हमारे दर्शकों को बताएं जो पहले वो क्या फील करें जो अब मुझे पहले से ही सिम्टम आने लगते हैं, जो अब, अब मुझे आलस आ रहा है, नींद आ रहा है, तो लोग मतलब पता नहीं कर पाते हैं मुझे हुआ क्या है।
हम्म, हम्म।
तो अब दर्शकों को बताएं जो ये होता क्यों है।
ऐसा है कि डायबिटीज़ में जो शरीर से ऑस्मोटिक डायरोसिस एक टेक्निकल वर्ड है, पेशाब के द्वारा शुगर बाहर जाना शुरू हो जाता है, ज़्यादा जाता है, तो शुगर बॉडी से निकलता है यूरिन के द्वारा, तो शरीर में शुगर की बढ़त है इसलिए हो रहा है। इलेक्ट्रोलाइट इम्बैलेंस होता है, लवण का एबनॉर्मलिटी हो जाती है, ठीक है, तो इसकी वजह से मनु और विटामिन की कमी होती है। हम हम इसके पहले आपको बता चुका हैं कि फल खाना भी आवश्यक है, इसीलिए हम बोलते हैं कि फल खाइए। आप आपको डायबिटीज़ की वजह से अगर नींद आ रही है, आलस हो रहा है, तो आपके बॉडी में एंटीऑक्सीडेंट की कमी हो रही है, विटामिन्स की कमी हो रही है, मिनरल्स की कमी हो रही है, और आपके नर्व्स, अगर शुगर पुराना हो गया, ज़्यादा दिन हो गया, तो नर्व्स जो होता है वो उस पर, हम हिंदी भाषा में मरीजों को समझाते हैं, नस पे चीनी चढ़ गया। तो जो वार्निंग सिग्नल्स, जो डेंजर सिग्नल्स का जो नेचर प्रकृति ने खतरे घंटी बजाने का दिया है काम, वो वो नस पे चीनी चढ़ जाने से भोथड़, आम भाषा में कहते हैं भोथा हो जाना। तो ऐसे सिचुएशन में जो सिग्नल्स आ रहे हैं अलर्ट रहने का, बॉडी को अलर्टनेस कमने लगता है। जहाँ गिरे बैठे वहीं नींद आ गई, सोने लगे। तो ऐसे सिचुएशन में हम लोग कहते हैं कि डायबिटीज़ का अगर दवा आप खा रहे हैं तो साथ में विटामिन ज़रूर खाएं, फिजिक शारीरिक परिश्रम करें, योगा इसका सबसे बड़ा उत्तर है। और डायबिटीज़ जहाँ भी पुराना होने लगता है तो बहुत लोग को जानकारी नहीं है, और हमारे यहाँ विद्वान बहुत अच्छे अच्छे चिकित्सक हैं, तो सिर्फ शुगर घटाना ही हमारा पर्पस नहीं है, बॉडी में जो कमियां हैं उस उन कमियों को मेंटेन करना है। तो अब बहुत लोग कहते हैं कि नहीं ये मत खाओ, वो मत खाओ, चावल मत खाओ। हम तो कहते हैं थोड़ा चावल भी खाओ, क्योंकि अब आटे पे भी अब गड़बड़ी आ रही है, आटा भी बदनाम हो रहा है, क्योंकि हमारे इंडिया में देखिएगा नाइन्टी परसेंट लोग पॉट बेलीड हो रहे हैं, तोन निकल जाता है, दुबला पतला है, तो ऐसे पेशेंट प्रोन है शुगर के लिए, कोलेस्ट्रॉल के लिए। इस बिकॉज इंडिया जो भारत एक diabetes diabetes capital of the world हो गया, उसमें खासकर हमारा जो गैंजेटिक प्लेन है उत्तर प्रदेश और बिहार, तो ऐसे सिचुएशन में डायबिटीज़ के बहुत लॉन्ग टर्म कॉन्सिक्वेंसेस होने जा रहे हैं, बहुत हार्ट के पेशेंट, क्योंकि डायबिटीज़ मुख्यतः चार जगह पकड़ता है, आँख की रोशनी जाती है, हार्ट अटैक कराता है, किडनी पर असर पड़ता है, किडनी फेल करने लगता है, या स्ट्रोक होता है, और भी बहुत सारे उसके कॉम्प्लिकेशंस होते हैं। तो इसलिए मेरा मैसेज ये है कि डायबिटीज़ को कंट्रोल रखें और ऐसे सिचुएशन में अगर कंट्रोल आप नहीं रखते हैं, अपने चिकित्सक से दिखाएं, और अगर नहीं रख पाते हैं तो धीरे धीरे आपके अंदर हार्ट के अंदर चेंजेस हो रहा है, जो आँख के रोशनी के, आँख की आर्टरी के अंदर चेंजेस हो रहा है, आँख की रोशनी जा रही है, रेटिना में चेंजेस हो रहा है, किडनी में हो रहा है, और आगे चल के हार्ट अटैक का, कार्डियक केसेस का एक बहुत बड़ा एपिडेमिक आने वाला, जिसको कहते हैं कि 2030 तक हिंदुस्तान में हार्ट पेशेंट्स की संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। और लोगों को जागरूक करना बहुत आवश्यक है। शुगर कंट्रोल रखिए, हार्ट की बीमारी से बचिए।
हाँ सर, आपने बताया जब विटामिन, प्रोटीन और एंटीऑक्सीडेंट आप लेना है तो एक तो नेचुरल सोर्स हो गया और कुछ सप्लीमेंट्स आते हैं, तो सप्लीमेंट्स कितने हा-, हानिकारक हैं या फ़ायदेमंद है, ये, ये हमारे दर्शकों को बताएं।
जी। बिल्कुल। देखिए देखिए बहुत ज़्यादा कमर्शियल प्रोडक्ट को हम प्रमोट नहीं करते हैं। कमर्शियल प्रोडक्ट के हम नहीं बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि जो नेचर ने, हमने थोड़ी देर पहले कहा था, नेचर प्रकृति ने जो हमको दिया है, जैसे एक केला खा लिया, जो केला खा सकते हैं जिनको टॉलरेट करते हैं, जैसे अमरूद खा लिया, या green greenery love with nature, प्रकृति से प्यार करें, प्रकृ-, प्राकृतिक चीज़ें खाएं, अमरूद है, सेब है, आ, हम लोग कहते हैं कि ग्रीन वेजिटेबल्स ज़्यादा से ज़्यादा खाओ, साग खाने बोलते हैं। हमारे एक मशहूर गुरु थे, गुरुजी, बहुत world famous neuro physician plus general physician Ranchi में डॉक्टर के के सिन्हा साहब, वो क्या करते थे कि उनसे कोई पूछता था कि हुजूर खाएं क्या, तो कहते थे भिखमंगा वाला भोजन खाओ। But that concept has change now. ये तीस साल चालीस साल पहले था। अब है कि हम लोग सब चीज़ खाने बोलते हैं, थोड़ा थोड़ा खाने बोलते हैं। बी केयरफुल, फिजिकल एक्टिविटी कीजिए। हम मेरे अनुसार सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है शारीरिक परिश्रम, फिजिकली अलर्ट रहना। लोग बिल्कुल सुस्त हो गए हैं आजकल, मोबाइल, लैपटॉप, मोटरसाइकिल, आजकल यूथ जो है बाइक पे चलते हैं, दुकान पे बाइक पे ही खड़े रहेंगे और गुटखा खाना है या पान खाना है या सामान मांगना था जी दे दो तो मंगा लेंगे, पैसा दे देंगे। और हमारे ज़माने में बाइक में पैर से किक करते थे, आजकल तो हाथ से स्टार्ट वाला आ गया है। तो फिर आजकल बच्चों को अब जो यूथ आ रहे हैं वो खतरे में है। तो मेरा मैसेज उनसे है कि आप बाइक छोड़ो, पैदल चलो, साइकिल चलाओ। साइकिल पे मेरा आर्टिकल भी अभी हाल में आया था, साइकिलिंग करने से क्या क्या फ़ायदे होते हैं। तो शारीरिक परिश्रम कीजिए, डायबिटीज़ से बचिए, डायबिटीज़ से होने वाले कॉम्प्लिकेशन से बचिए, क्योंकि हार्ट का बहुत बड़ा एपिडेमिक आने वाला है अगले पाँच से दस साल के अंदर में।
हाँ, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
Thank you.
<clears throat> उम्मीद करता हूँ डॉक्टर साहब ने जो बताया आपको समझ आ गया होगा जिसमें आलस और नींद क्यों आती है। आप देख रहे थे डॉक्टर साहब। इस एपिसोड में फ़िलहाल इतना ही। अगले एपिसोड में आपसे फिर से मुलाकात होगी। यदि आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल डॉक्टर साहेब को सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर लें। आप हमें फेसबुक पर भी फॉलो और कमेंट कर सकते हैं। तब तक के लिए नमस्कार।